वर्ल्ड कप 2023 के महामुकाबले में पाकिस्तान वर्सेस न्यूजीलैंड के पाकिस्तान की टीम की 21 रन से जीत हुई। आप सोच रहे होंगे कि न्यूजीलैंड की टीम 401 रन बनाई थी और पाकिस्तान की टीम 200 रन बनाई, एक विकेट खोया, लेकिन डीएलएस मेथड के हिसाब से उसकी 21 रन से कैसे जीत हो सकती है, वो भी चेस करते हुए। चेस करते हुए तो विकेटों से जीत होती है और पाकिस्तान की टीम ने अब ये मुकाबला जीत लिया है, तो क्या वह सेमीफाइनल में जा सकेंगे? सवाल कई सारे सबके सामने आ गए हैं। इस एक मुकाबले ने पूरा पासा ही पलट दिया है। हो सकता है कि एक बार फिर से इंडिया वर्सेस पाकिस्तान के बीच सेमीफाइनल जैसा एक खतरनाक महामुकाबला देखने को मिले, या यूं कहें कि पाकिस्तान वर्सेस इंडिया का फाइनल ही देखने को मिल जाए अगर ऐसी कुछ माहौल बना तो। क्योंकि ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड की जो हालत हो रखी है इस समय वो भी किसी से नहीं छुपी है और दोनों ही टीमों के ऊपर दबाव बन सकता है। पाकिस्तान की बात करें तो अगला उनका मैच थोड़ी कमजोर टीम के साथ हो सकता है पाकिस्तान जीत जाए और न्यूजीलैंड फंस जाए। तो चलिए इस मुकाबले की बात करते हैं कि आखिर ऐसा क्या हुआ कि पाकिस्तान 21 रन से मुकाबला जीती और मुकाबले में किस तरीके से पाकिस्तानी बल्लेबाज Fakhar Zaman और Babar Azam ने वापसी कराई पाकिस्तान की टीम की, वो भी 401 रन बोर्ड पर लगने के बावजूद भी। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए सब्सक्राइब नहीं किए तो जल्द से जल्द चैनल सब्सक्राइब कर दे ताकि आप ऐसी ही लेटेस्ट अपडेट पा सकें। तो पाकिस्तान वर्सेस न्यूजीलैंड के बीच ये महामुकाबला खेला जा रहा था बेंगलुरु के मैदान पर, चिन्नास्वामी के। मैदान बहुत शानदार है, रनों के मामले से इस मैदान पर बहुत रन बनते हैं। ये वही मैदान है जहां गेल ने एक समय पर दो एक सौ पचहत्तर रन अकेले बना दिए थे। तो ये बहुत ही शानदार मैदान है बल्लेबाजी के नजरिए से, इस बात में कोई दो राय नहीं। इसी वजह से इस मैदान पर न्यूजीलैंड और पाकिस्तान की टीम दोनों ही बल्लेबाजी में अच्छी नजर आई। न्यूजीलैंड ने टॉस हारी थी, पाकिस्तान ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का निर्णय किया। सुबह शुरू हुआ मैच था, इस वजह से बल्लेबाजों को मदद मिली, गेंदबाजों को उतनी मदद नहीं मिली। न्यूजीलैंड की playing 11 में कुछ बदलाव थे क्योंकि कप्तानी के तौर पर Kane Williamson ने वापसी करी। यह मुकाबला न्यूजीलैंड के लिए बहुत इंपॉर्टेंट मुकाबला था उनकी जीत के नजरिए से, क्योंकि अब अगला मुकाबला करो या मरो का होगा उनके लिए। इस मुकाबले में न्यूजीलैंड के Lockie Ferguson, Will Young और James Neesham bench पर थे। playing 11 में Devon Conway, Rachin Ravindra, Kane Williamson, Daryl Mitchell, Tom Latham, Glenn Phillips, Mark Chapman, Mitchell Santner, Ish Sodhi, Tim Southee और Trent Boult हमें देखने को मिले। पाकिस्तान की playing 11 में हमें Abdullah Shafique, Fakhar Zaman, Babar Azam, Rizwan, Saud Shakeel, Iftikhar Ahmed और साथ ही साथ Agha Salman, Hasan Ali, Shaheen Afridi, Mohammad Wasim Jr, Haris Rauf हमें देखने को मिले। इमाम उल हक, उसामा मीर, शादाब खान, मोहम्मद नवाज जैसे खिलाड़ियों को बेंच पर बैठा दिया था जब पाकिस्तान अपने 3-4 मुकाबले लगातार हार गई थी। तो अब न्यूजीलैंड पहले बल्लेबाजी करने उतरी। न्यूजीलैंड ने बोर्ड पर 401 रन लगा दिए 6 विकेट के नुकसान पर। पहले विकेट के लिए पार्टनरशिप 68 रन की थी सिर्फ 11 ओवर तक, जिसमें Devon Conway ने उनतालीस गेंद में 35 रन बनाए थे। फिर उसके बाद अगली पार्टनरशिप करीब करीब दो सौ एक सौ देखा जाए तो जिस लिहाज से पार्टनरशिप थी 180 रन की, काबिल तारीफ ये पार्टनरशिप थी। इसमें उन्यासी गेंद में पचानवे रन की पारी कप्तान Kane Williamson ने 10 चौके 2 छक्के की बदौलत खेली। पचानवे रन की पारी थी, 6 रन से चूक गए, यहाँ पर 5 रन चूक गए अपने शतक से, लेकिन चूकना कोई बड़ी बात नहीं, रन बनाया टीम के लिए बहुत बड़ी बात थी, वो भी ऐसे मुकाबले में। दूसरी तरफ Rachin Ravindra की बहुत तारीफ हो रही है क्योंकि इस वर्ल्ड कप में Rachin Ravindra ने बहुत शानदार पारियां खेली अब तक। तो Rachin Ravindra की हर तरफ तारीफ हो रही है क्योंकि 3 शतक वर्ल्ड कप में लगा दिए इस बार Rachin Ravindra ने। इस मुकाबले में चौरानवे गेंद में 108 रन की पारी, 15 चौके एक छक्के की बदौलत उन्होंने खेली। दूसरी तरफ चैपमैन, Daryl Mitchell, मतलब जो टेलेंडर का काम होता है वहां पर भी उन्होंने बखूबी काम किया क्योंकि 248 रन 35 ओवर तक बन चुके थे। तो उसके बाद आप 15 ओवर में ज्यादा से ज्यादा 380 तक का टारगेट देखते ही हैं, तो वहां से 10 रन प्रति ओवर बनाना शुरू करा क्योंकि Daryl Mitchell आए, उन्होंने 18 गेंद में 29 रन बना दिए, 4 चौके एक छक्का मारकर। चैपमैन ने 27 गेंद में उनतालीस रन बनाए, 7 चौके की बदौलत। Glenn Phillips ने 25 गेंद में 41 रन बनाए, 4 चौके 2 छक्के की बदौलत। सेंटनर ने 17 गेंद में 26 रन 2 छक्के की बदौलत मारा। सबका स्ट्राइक रेट 150 के प्लस रहा, जिसकी वजह से वापसी करी। Shaheen Afridi बहुत महंगे साबित रहे, 10 ओवर में 90 रन, इतने तो शायद पहले कभी नहीं पड़े शाहीन के ओवर में। Hasan Ali ने 10 ओवर में 82 रन लुटाए, तो वहीं 10 ओवर में 85 रन Haris रऊफ ने। मोहम्मद वसीम काफी अच्छे साबित रहे, 10 ओवर में 60 रन देकर 3 विकेट इन्होंने चटकाई। पाकिस्तान की बारी थी, 402 रन चेस करना था। अब तक वर्ल्ड कप के इतिहास में इतना बड़ा चेस कभी नहीं हुआ। 345 हुआ था जो खुद पाकिस्तान ने श्रीलंका के खिलाफ किया था, लेकिन इस मुकाबले में जब Fakhar Zaman आए मैदान पर कुछ अलग ही अंदाज में नजर आ रहे थे। शुरुआत में तो इन्हें पाकिस्तान की टीम ने बेंच पर बिठा रखा था, लेकिन पिछला मुकाबला भी इनको पाकिस्तान ने ही जिता कर दिया और ये वाला मुकाबला भी पाकिस्तान को इन्होंने ही जिता कर दिया। तो आपको बता दें कि जिस तरीके से शुरुआत रही, Abdullah Shafique तो 9 गेंद में 4 रन बनाकर आउट हो गए। 6 रन पर पाकिस्तान का पहला विकेट गिर गया था, लेकिन इसके बाद पाकिस्तान ने पीछे मुड़कर नहीं देखा। कप्तान Babar Azam और Fakhar Zaman ने अच्छे स्ट्राइक रेट के साथ बल्लेबाजी करना शुरू कर दिया। अब आपको 300 गेंद में 402 रन चेस करना है, तो ये बहुत बड़ा टारगेट था, लेकिन इससे डरे नहीं पाकिस्तान के बल्लेबाज, ये अच्छी बात रही और इंपॉर्टेंट मैच था। तो Fakhar Zaman ने अपनी पारी को फिर आगाज देना शुरू करा। धीरे धीरे पारी को पिरोई, जैसे ही पहले विकेट का गम उभरा, यानी कि Abdullah Shafique की जैसी पारी जो विकेट गिरी थी उसका थोड़ा सा यहां पर उभरे Fakhar Zaman, फिर इसके बाद उन्होंने चौके छक्के लगाना शुरू कर दिए। Fakhar Zaman ने टोटल 81 गेंद में 126 रन नाबाद 8 चौके 11 छक्के की मदद से मारे। तो अगर होता पूरा मैच होता, बारिश नहीं आती तो शायद ये अपना दोहरा शतक कंप्लीट कर लेते जिस अंदाज में बल्लेबाजी कर रहे थे। और दूसरी तरफ कप्तान Babar Azam ने इनका बखूबी साथ दिया, 63 गेंद में 66 रन की पारी 6 चौके 2 छक्के की बदौलत खेली। इस बीच Tim Southee ने 5 ओवर में 27 रन देकर एक विकेट चटकाई थी। टोटल अभी 25 ओवर ही हुए थे और पाकिस्तान 200 रन पर पहुंच गई थी, यानी कि करीब अगले 25 ओवर में इनको 200 रन प्लस और बनाने थे। लेकिन बारिश हो ही रही थी लगातार, धीरे धीरे रुक के। तो बारिश को ध्यान में रखते हुए फिर आ, मौसम बदला, बार बार मिजाज बदल रहा था, बार बार देखा जा रहा घड़ी की तरफ कि मैच कब शुरू हो कब शुरू हो, लेकिन मैच नहीं रुका। तो मैच शुरू होने से इस बीच यहाँ पर कई बार बारिश फिर आई, बीच में शुरू भी हुआ, लेकिन ये चलता रहा। अब जिस तरीके से यहाँ पर देखा जाए तो ये मुकाबला फिर एक तरीके से डीएलएस मेथड के हिसाब से रोकना पड़ा। अब इस स्टेज पे फिर पाकिस्तान की कंडीशन देखी गई कि 25 ओवर तक पाकिस्तान की टीम के खिलाफ न्यूजीलैंड की बल्लेबाजी कहां थी, तो उस लिहाज से फिर करंट रेट रन रेट और नेट रन रेट देखते हुए यहां पर इनको फिर 21 रन से जीत दे दी गई। यानी कि पाकिस्तान चेस करते हुए भी यह मुकाबला 21 रन से जीती और 402 रन बनाने नहीं पड़े, यह अच्छी बात रही। लेकिन अगर आप देखिए, अगर 400 रन बनाने पड़ते तो शायद पाकिस्तान का अगर एक दो विकेट गिर जाता तो हो सकता है ताश के पत्तों की तरह इनकी पूरी पारी ढह जाती, लेकिन ऐसा नहीं हुआ और पाकिस्तान ये मुकाबला जीत गई। Fakhar Zaman को इस मुकाबले का हीरो का अवार्ड दिया गया। Fakhar Zaman की बात करें तो इस मुकाबले में जो छक्के उन्होंने लगाए शानदार छक्के थे और ये छक्के देखकर सबका दिल हक्का बक्का रह गया। ये बहुत ही शानदार इनकी पारी थी। इसी के साथ साथ एक कहीं ना कहीं अब बात करें पॉइंट्स टेबल की, तो पॉइंट्स टेबल का समीकरण बदल दिया है पाकिस्तान की टीम ने। ये बात साफ है कि अब साउथ अफ्रीका दूसरी टीम बन चुकी है जो क्वालिफाई कर चुकी है, क्योंकि अगर बाकी टीम अपने सारे मैच जीत भी जाती है तो वो सिर्फ छह ही मैच जीत पाएंगी। तो यानी कि अब साउथ अफ्रीका और इंडिया दो मैच दो टीम है जो क्वालिफाई कर चुकी है। ऑस्ट्रेलिया का एक मैच इंग्लैंड के साथ चल ही रहा, जब तक आप तक आपके पास न्यूज पहुंचा रहे हैं तब तक वहां पर इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया का भी मुकाबला धमाकेदार है। ऑस्ट्रेलिया को जीतना जरूरी है, वरना ऑस्ट्रेलिया का तो नेट रन रेट भी गिर जाएगा। अब न्यूजीलैंड का अगला मैच अगर देखा जाए तो अगला मैच इनका बहुत दिलचस्प रहेगा, क्योंकि न्यूजीलैंड का अगला मैच श्रीलंका के साथ है, इनको वो मैच जीतना जरूरी है, और पाकिस्तान का अगला मैच इंग्लैंड के साथ है, इनको वो मैच जीतना जरूरी है। पाकिस्तान इस समय पांचवें नंबर पर आ गई, आठ में से चार जीत चार हार के साथ। नेट रन रेट थोड़ा सुधार हुआ है, लेकिन न्यूजीलैंड जितना नहीं। अगर आज का मैच ऑस्ट्रेलिया हार भी जाती है और फिर उसके बाद इनके पास एक और मौका बचेगा, क्योंकि इनके अभी इस मैच को मिलाकर तीन मैच थे, तो वहां पर ऑस्ट्रेलिया के पास चांसेस ज्यादा हैं। और ऑस्ट्रेलिया पिछले कुछ फॉर्म में अच्छी नजर आई, शुरुआती दो मुकाबले हारी, इसके बाद चार मुकाबले लगातार जीती, लेकिन न्यूजीलैंड पिछले चार मुकाबले लगातार हारी है। पाकिस्तान की टीम पिछले दो मुकाबले लगातार जीती, बीच में चार मुकाबले लगातार हारी थी, तो पाकिस्तान ने ही वापसी कर दी। अब अफगानिस्तान अगर अगला मैच जीत जाएगी तो अफगानिस्तान न्यूजीलैंड और पाकिस्तान से ऊपर आ जाएगी, और उसके बाद वो अगला भी जीत जाएगी तो अफगानिस्तान के पास मौका होगा सेमीफाइनल में आने का। आपको क्या लगता है कि कौन सी चार अब टीमें होंगी पाकिस्तान और न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया और अफगानिस्तान में से जो टॉप फोर में जाएंगे? अपने कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।